पिछले विडियो में हमने जेनेटिक्स की फील्ड में उभरते रुझानों जैसे जेनेटिक एनजिनिरिंग, जेनेटिक टेस्टिंग, जीन थेरेपी, जीन एडिटिंग, एपिजेनेटिक्स और सिंथेटिक बायलोजी पर बात छेडी थी। इनको समझने के लिए इस विडियो में हम जेनिटिक से सम्बंदित कुछ बुन्यादी तत्वों को पहले समझते हैं लगभग साड़ित तीन सो करोड़ वर्ष पूर्व प्रित्वी पर तब प्रचलित परिस्तितियों के कारण निर्जीव पदार्थों के समिश्रण से जीवन उत्पन हुआ सबसे पहले सरल और्गैनिक मॉलिक्यूल्स की रचना हुई और्गैनिक मॉलिक्यूल्स का मतलब है ऐसे रासाइनिक योगिक केमिकल कमपाउंट्स जो की कारण के परमाणूओं के इर्दगिर्द गठित होते हैं सरल कारणिक अनू जिनको मोनोमर्स कहते हैं फिर जुड़कर पॉलिमर श्रिंखला बनाते हैं प्रोटीन्स ऐसी पॉलिमर श्रिंखला का एक उधारण है जीवानों के संदर्ब में चार मूल बायो मॉलिक्यूल्स यानि जैव अनू जो जीवित चीजों की बुनियाद हैं वे हैं अमीनो एसिड्स जो प्रोटीन के निर्मान खंड है कोशिकाओं के अंदर प्रोटीन ही अधिकांच काम करते हैं न्यूकलेक एसिड्स जो फॉसफोरस और नाइट्रोजन जैसे रसाइनिक तत्मों से बनते हैं उधारण के लिए डियने और आरेने कार्बो हाइड्रेट्स जो कार्बन हाइड्रोजन और आक्सिजन के परमानों से बनते हैं उधारण के लिए चीन ये चार बुनियादी बायो मॉलिक्यूल्स, सेल्स, यानि कोशिकाओं को बनाने के लिए एक सांट आते हैं एक कोशिका स्वनीहिज जीवन प्रणाली, सेल्फ कंटेंड लिविंग सिस्टम की सबसे छोटी इकाई है उधारन के लिए अमीबा जैसे जीव केवल एक कोशिका के बने है कोशिकाओं फिर जुड़कर टिशूज और और्गन्स बनाती है जो फिर मिलकर सिस्टम या प्रणाली बनाते हैं जैसे पाचन प्रणाली, प्रजनन प्रणाली या तंत्रिका तंत्र प्रणाली डाइजेस्टिस सिस्टम, रिप्रोडाक्टिव सिस्टम या नर्बर सिस्टम सिस्टम्स मिलकर फिर जटिल जीव, कॉंप्लेक्स ओर्गैनिजम्स बनाते हैं जैसे हम मनुष्य यहां सारा खेल सूचना प्रसारण, इन्फर्मेशन ट्रांस्मिशन का है कोशिका विभाजन, सेल डिविजन के समय एक कोशिका अपने अंदर नीहित बुन्यादी बायलोजिकल जानकारी को नई कोशिकाओं को प्रसारित कर देती है यानि एक कोशिका जब नई कोशिकाओं में विभाजित होती है तो वो अपनी मूल रचना की जानकारी जैसे वो कोशिका खास क्या काम करती है, वो काम कैसे करती है, इतियादी ये जानकारी नई कोशिकाओं को प्रसारित कर देती है यही कारण है कि प्रजाती, स्पीशीज की विशिश्टरता बनी रहती है ऐसा नहीं होता कि प्रजनन के बाद बिल्ली से चड़िया पैदा हो जाए जैसे आर्किटेक्ट्स एक बिल्डिंग का ब्लूपरिंट बनाते हैं जिसमें उस बिल्डिंग के निर्माण की सारी जानकारी होती है बिल्कुल वैसे ही कोशिकाएं अपना ब्लूपरिंट नई कोशिकाओं को प्रसारित करती है एक जीव के निर्माण की सारी बायलोजिकल इंस्ट्रक्शन्स उस जीव की कोशिकाओं के डिने में होती है डिने शॉर्ट फॉर्म है डि ओक्सी राइबो न्यूकलिक एसिड का जैसा कि आप नाम से ही समझ सकते हैं डिने एक न्यूकलिक एसिड है चार मूल बायो मॉलिक्यूल्स में से एक जब एक कोशिका विभाजित हो रही होती है उसके डिने की पूर्ण कौपी नई कोशिकाओं में प्रसारित हो जाती है ताकि प्रजातियों की विरासत और निरंतरता बनी रहे हाँ कभी-कभी अक्समात कोशिका विभाजन के दौरान DNA रेप्लिकेशन में कोई तुरुटी आ जाती है इसको mutation कहते हैं यह mutation ही Darwin के evolution के सिध्धान की बुनियाद है DNA एक बड़ा अनू है जो एक लंबी घुमावदार सीडी की तरह दिखता है DNA की इस विशेश संरचना को double helix कहते हैं यह अनूठी संरचना ही कोशिका विभाजन के दौरान DNA रेप्लिकेशन को सरल बनाती है क्योंकि DNA को यह दो भागों में आसानी से विभाजित कर देती है कुछ वैसे ही जैसे एक जुड़ी हुई जिप आसानी से खुल कर दो भागों में बढ़ जाती है DNA की दौनों साइट की पट्टियां DNA बैकबोन, फॉसफेट और डी ऑक्सी राइबोस नाम की शुगर से बनते है इन दो पट्टियों के बीच जो सीडी नुमा अंच है वे नूकलिक आइसेट बायो मॉलिक्यूल से बने होते है इनको नूकलियोटाइड्स कहते है DNA के चार नूकलियोटाइड्स है एडिनीन, थाइमीन, साइटोसीन और गौनीन जिनको सरल रूप में A, T, C, G कहते है कहने का मतलब है कि हम मानवों की मूल संरचना जो है वो रासाइनिक तत्वों पर ही आधारित है अगर एक हूमन सेल के अंदर के DNA को लंबा करके बिचाया जाए तो ये 6 फुट लंबी रसी की तरह होगा और इसमें 6,000 करोड रासाइनिक अक्षर जैसे A, T, C, G होंगे DNA में ये चार मुखे अक्षर अलग-अलग करम से होते हैं जैसे C, A, A, C, A, T, C, G, G, A, G, G, T, A, G, C, C, C इत्यादी और इनका भिन करम ही जेनिटिक कोड बनाता है DNA के एक खंड का कोड निर्धारित करता है कि वो खंड क्या काम करेगा जैसे वो कोड किसी प्रोटीन के निर्मान का निर्धेश हो सकता है DNA के ऐसे विशिट सेगमेंट को जीन कहते हैं कुछ जीन्स निर्धेश देती हैं एक प्रकार के प्रोटीन के निर्मान का और ये प्रोटीन फिर उस जीव में कोई निर्धारित काम करता है जैसे की enzymes जो प्रोटीन का एक उधारण है पाचन प्रक्रिया में मदद करता है कुछ DNA के अंच जीन नियंतरण का काम करते हैं कौन सी जीन कब on हो या off और कितनी देर के लिए जीन expression इस जीन नियंतरण पर निर्भर करता है और इसका epigenetics पर बहुत प्रभाव पड़ता है जो हम एक वीडियो में आगे चल कर देखेंगे मानव जैसे जटिल जीवों में DNA कोशिका के एक विशेश शेत्र nucleus या नाभिक के अंदर पाया जाता है इसके अलावा जटिल जीवों में बहुत कम मात्रा में DNA कोशिका के एक और अंच mitochondria में भी पाया जाता है यह mitochondrial DNA वंच परीक्षण में काम हाता है जिसको हम एक आगे वीडियो में समझेंगे कोशिका विभाजन से पहले DNA के molecules nucleus में कसकर pack हो जाते हैं कसकर pack हुए DNA को chromosomes या गुंड सूत्र कहते हैं उधहरण के लिए मानव कोशिका में 46 chromosomes हैं चामल के बौदों में 24 और कुतों की कोशिकाओं में 78 chromosomes हैं एक जीव की कोशिका में DNA के पूर्ण सेट को genome कहते हैं आपका genome आपकी operating manual है जिसमें वे सभी निर्देश शामिल हैं जिन पर आधारत आप मातर एक कोशिका से शुरुआत कर वो व्यक्ति बने जो आज आप हैं आपका जीनोम आपके विकास को निर्देशत करता है आपके औरगन्स को उनका काम करने में मदद करता है और शतिकरस्त होने पर खुद की मरमत करने के निर्देश भी उसमें शामिल है जैसे आपके फिंगर प्रिंट अनुके हैं वैसे ही आपका जीनोम भी अनुठा है और किसी भी मानव के जीनोम से कुछ भिन आपका आधा जीनोम आपकी मां बायलोजिकल मदर से आता है और आधा आपके पिता बायलोजिकल फादर से इस कारण आप अपने माता पिता से संबंदित तो हैं लेकिन उनमें से किसी एक के एकदम समान नहीं है आपके biological parents की genes, आपकी लंबाई, आँखों का रंग, किसी खास बिमारी का खत्रा आपकी ऐसी विशेशताओं को प्रभावित करती है 2003 में Human Genome Project नामक अंतराश्ट्रे सयोगी अनुसंधान कारेकरम ने मानव की सभी genes के मानचित्र को पूरा किया आज हमें अपना genetic code काफी अच्छी तरह से पता है, साथ ही अब हमें यह भी पता है कि लगबख सभी मनश्यों में एक समान genes, एक समान करम से विवस्तित होती है और आपके DNA का अनुकरम किसी भी अन्य मानव से 99.9% मिलता है, मगर वो जो 0.1% असमानता रह जाती है, वो ही आपको आप बनाती है, और उसे कुछ अलग अगर आपको आपका genome जो की निर्धारित करता है आपकी सभी गुण, विशेष्टाएं और कोशिका स्तर के मौलिक निर्देश विरासत में मिलता है, तो फिर सवाल उठता है कि क्या आपका genome ही आपका भाग्य है? नहीं, आपका genome आपका भाग्य नहीं है, आप अपना जीवन कैसे जीते हैं आपके genome के काम करने के तरीके को प्रभावित करता है, आपकी जीवन शैली, lifestyle और पर्यावरणिय कारक, environmental factors जैसे घर का बातावरण, आपके विकास और स्वास्त में महत्पूर्ण भूमिका निभा जैसे की आप पौश्टिक खाना खाते हैं या नहीं, आप कितने सक्रियें हैं, active lifestyle, आप कितना व्यायाम करते हैं, क्या आप नियवित रूप से ठीक से सोते हैं या नहीं, क्या आप धुमरपान करते हैं, ये सभी निर्णे और विकल्प जो आप चुनते हैं, इनका आपके स स्वास्ते और कल्यान पर सकारात्मक या नाकारात्मक असर बढ़ता है। इसलिए आपका जीनोम एक शुरुवाती अवस्था तो है मगर आपका भाग्य नहीं। हमारे जीवन के बुन्यादी निर्मान खंड जैसे बायो मॉलिक्यूल्स, डिने, जीन्स, जीनोम ये क्या काम करते हैं और कैसे करते हैं इसकी हमारी बढ़ती समझ ही आधार है पना प्रहे जेनिटिक रेविलूशन अनुवांशिक क्रांति का। जीवन के इन बिल्डिंग ब्लॉक्स के साथ खेलने की हमारी बढ़ती शम्ता जैसे जीन्स को एडिट करना या बदर डालना ये शम्ता ही ना केवल हमें जान डेवा बिमारियों के इलाज के तरीके सुझा रही है ये ही डिजाइनर बेबीज और सूपर हूमन्स रचने की स संभावना और संभावित खत्रे को भी बढ़ावा दे रही है आनुवांचिक क्रांती एक बड़ा सवाल उठा रही है मानव होने का मतलब क्या है क्या केवल प्राकरतिक रूप से रचा मानव ही मानव है या कृत्रिम रूप से सुधारे गए मानव को भी हम होमो सेपियन मा लेंगे आने वाले वीडियो में हम जेनिटिक्स के शेत्र में कुछ अत्याधुनिक उभरते ट्रेंड्स को समझेंगे जो इस अनुवांशिक क्रांती के रचेता है